नमस्कार बच्चों, आपका ऑनलाइन क्लासेस में स्वागत है। मेरा नाम मिंकल वर्मा है और आज अपन क्या करेंगे बच्चों, आज अपन जो अपनी इंग्लिश की बुक है उसमें से अपन ने चैप्टर नंबर एट को पढ़ लिया था। चैप्टर नंबर एट क्या था? वी और एंड वी और एंड दे एंड देयर, जो कि अपन ने अच्छे से पढ़ लिया था। आज अपन क्या करेंगे बच्चों, उसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। क्या करेंगे बच्चों अपन उसके क्वेश्चन आंसर। तो आप भी अपनी बुक को निकालो और चैप्टर नंबर एट के क्वेश्चन आंसर अपन दोनों मिलकर करते हैं। क्वेश्चन नंबर ए, ए क्या है? ए है सही उत्तर पर टिक, राइट कीजिए। ठीक है, राइट का निशान लगाना है अपन को सही उत्तर के लिए, और यहाँ पर ब्लैंक दे रखी है अपन को, जो इस पर राइट का निशान लगाएँगे उसे यहाँ पर फिल करना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट वन क्या है? डैश इज अवर School. अब अपन को डैश की जगह इन तीनों ऑप्शन में से एक को भरना है और ऑप्शन क्या है? फर्स्ट ऑप्शन है दिस, सेकंड ऑप्शन है we and third is they. तो यहाँ पर क्या आएगा बच्चों, अपन को यहाँ पर भरना है दिस। क्या है? फर्स्ट वाला यहाँ पर लगेगा ऑप्शन, क्या अपन यहाँ पर फिल करेंगे? This. This is our school, ये हमारी School है। आगे देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या है? दोस आर डैश गॉड्स। अब ये जो यहाँ पर डैश है, डैश की जगह अपन को जो तीन ऑप्शन दे रखे हैं उनमें से अपन को एक को टिक करके यहाँ पर फिल करना है। सो जो क्वेश्चन है दोस आर डैश गॉड्स, तो डैश की जगह अपन यहाँ पर फिल कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर फर्स्ट में दे रखा है वी, सेकंड दे रखा है सी एंड थर्ड दे रखा है देयर। सो अपन क्या करेंगे, जो थर्ड वाला क्वेश्चन है देयर, इस पर टिक करेंगे और इसे यहाँ पर फिल करेंगे। ओके बच्चों, सो अपन फिर से इसे रीड करते हैं। दोस आर टेयर गॉड्स, वे हमारी बकरियाँ हैं। आगे बढ़ते हैं अपन, क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है? दोस आर डैश बॉल। तो डैश की जगह अपन को ऑप्शन दे रखा है शी, सेकंड ऑप्शन है are and third option is their. So अपन को क्या करना है यहाँ पर, देयर को फिल करना है। तो अपन देयर पर टिक करेंगे और इसे यहाँ पर फिल करेंगे और इसे अपन रीड करेंगे क्या, दोस आर देयर बॉल. इसका मतलब क्या है, वे हमारी गेंदें हैं। आगे बढ़ते हैं अपन, उचित विकल्प करेक्ट अल्टरनेटिव की सहायता से रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। अब ये जो है ना, यहाँ पर क्या दे रखे हैं अपन को, यहाँ पर अपन को मतलब ब्लैंक खाली जगह दे रखी है, उनको क्या करना है, यहाँ पर दो दो ऑप्शन दे रखे हैं, उन ऑप्शंस में से जो एक करेक्ट आंसर है उसे यहाँ पर फिल करना है। सो अपन इसे करते हैं, बी को उचित विकल्प को चुनते हैं। जो फर्स्ट वाला क्वेश्चन है वो क्या है, दोस आर डैश बुक. तो यहाँ पर क्या आएगा, दोस आर यहाँ पर आएगा आर, तो यहाँ पर पहले से ही फिल कर रखा है, तो अपन क्या करेंगे, यहाँ पर फिल करेंगे टेयर, मतलब there. Those are their books. तो यहाँ पर क्या आ गया, ये मतलब वे हमारी किताबें हैं। आगे बढ़ते हैं अपन, आगे देखते हैं क्या है। डैश आर फार्मर, तो आई आर फार्मर तो होगा नहीं, यहाँ पर क्या आएगा दे, तो अपन क्या फिल करेंगे यहाँ पर, यहाँ पर बच्चों अपन फिल करेंगे दे, तो दे आर फार्मर्स, वे किसान है। आगे बढ़ते हैं, तो थर्ड क्वेश्चन क्या है, डैश आर स्टूडेंट, तो आई आर स्टूडेंट होगा नहीं, जो सेकंड ऑप्शन में क्या देख रखा है वी, तो यहाँ पर अपन फिल करेंगे वी, तो क्या हो जाएगा वी आर स्टूडेंट, हम विद्यार्थी हैं। आगे बढ़ते हैं, जो फोर्थ क्वेश्चन है वो क्या है, दीज डैश अवर बाईसाइकिल, तो डैश की जगह आर क्या आएगा, आर आएगा, क्योंकि एम तो आएगा नहीं, तो यहाँ पर क्या फिल करेंगे अपन आर, तो क्या है दीज आर अवर बाईसाइकिल, ये हमारी क्या है, साइकिल है। आगे अपन फिर से इसे एक बार रीड करते हैं इनके आंसर्स के साथ। फर्स्ट क्या है, क्योंकि अपन फिलिंग द ब्लैंक्स को भर दिया है, ये कंप्लीट हो चुका है, सो अपन इसे फिर से रीड करते हैं। First question is those are their books, those are their books, वे हमारी किताबें हैं। दे आर फार्मर्स, वे किसान हैं। वी आर स्टूडेंट, हम विद्यार्थी हैं। दीज आर और बाईसाइकिल, ये हमारी साइकिल है। आगे बढ़ते हैं अपन शब्दों को सही क्रम में, वर्ड्स इन राइट ऑर्डर, अपन को क्या करना है, इन्हें राइट ऑर्डर में लिखना है। हाँ, शब्दों को सही क्रम में लगाकर वाक्यों को बनाइए। यहाँ पर जो ये दे रखे हैं इन्हें अपन को क्या करना है, राइट ऑर्डर में लिखना है। तो क्या है, आर दे स्टूडेंट, यहाँ पर ये दे रखा है, तो अपन को क्या करना है, इसे राइट लिखना है। क्या लिखेंगे अपन, दे दे आर स्टूडेंट, हम विद्यार्थी हैं। आगे देखते हैं आगे क्या है, tear those are and book दे रखा है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, those are tear book, those are their क्या होगा यहाँ पे? Those are their books. आगे क्या है? थर्ड वाला are bat they are bat दो देस और. अब अपन को क्या करना है? इसे सही ऑर्डर में लिखना है तो क्या लिखेंगे? These are these are और बैट्स। ओके बच्चों, these are our bats. आगे देखते हैं आगे क्या आ रखा है, बाईसाइकिल और आर और दीज दे रखा है। सो अपन इसे सही ऑर्डर में लिखते हैं। चलो बच्चों मिलकर, पहले आ जाएगा दीज आर और दीज आर और क्या आ जाएगा? बाईसाइकिल्स। सो अपन इसे यहाँ पर नीचे लिख देते हैं बाईसाइकिल्स। अब इन्हें अपन फिर से पढ़ते हैं। They are student, दो these are their their books. आगे बढ़ते हैं, these are our bats, these are our bicycles. Okay बच्चों, अपन ने राइट ऑर्डर में इन्हें लिख दिया है। अब अपन बी की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित शब्दों को उनके हिंदी अर्थ से मिलान कीजिए। अपन को यहाँ पर मैच करना है, वो भी राइट आंसर से। सो अपन मैच करते हैं। यहाँ पर इनकी जो इंग्लिश स्पेलिंग्स दे रखी है और यहाँ पर इनके हिंदी अर्थ दे रखे हैं, इनसे इन्हें मिलाना है। तो फर्स्ट क्या है? फर्स्ट है School. अब School को क्या बोलते हैं इंग्लिश में? School को हिंदी में क्या बोलते हैं? हिंदी में बोलते हैं विद्यालय। तो अपन इसे किससे मैच करेंगे? अपन इसे फोर से मैच कर देंगे, विद्यालय से। नेक्स्ट क्या है? प्लेयर। प्लेयर का मतलब होता है खिलाड़ी। तो अपन इसे किससे मैच करेंगे? इससे। नेक्स्ट क्या है? फ्रेंड। फ्रेंड का मतलब होता है मित्र, तो अपन इसे दूसरे वाले से मिलाएंगे। और जो फोर्थ वाला है वो क्या है? स्टूडेंट। ये हमारा थर्ड से मिल जाएगा क्योंकि स्टूडेंट का मतलब होता है छात्र। अगर आप इसे चाहे तो कुछ इस तरीके से भी कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर जो फर्स्ट है School, उसको यहाँ पर कर दो, और जो सेकंड है प्लेयर, उसके लिए यहाँ पर आप सेकंड लिख दो, और जो फ्रेंड है उसके लिए अपन क्या करेंगे? थर्ड, थर्ड से ही मिलेगा फ्रेंड, सॉरी हाँ, जो फ्रेंड का मतलब क्या होता है? मित्र, इसे अपन थर्ड से मिला देंगे। और जो लास्ट बचा है क्या है वो? वो है स्टूडेंट। स्टूडेंट का मतलब होता है छात्र, जिसे अपन यहाँ पर मिलाएंगे। सो आप इसे इस तरीके से भी कर सकते हैं और मैच भी कर सकते हैं। ओके बच्चों, सो आज के अपन ने क्वेश्चन आंसर को कंप्लीट कर लिया है। आप भी अपनी बुक में क्वेश्चन आंसर कंप्लीट कर लो। तब तक के लिए गाइस थैंक यू।